हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं लकी सारस्वत और आज अपन बात करेंगे जीके के तीन हज़ार मिक्स क्वेश्चंस का पार्ट सिक्स करने वाले हैं, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप हमारा वीडियो कंप्लीट देखना, वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। और आप चाहे कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो एसएससी हो, रेलवे हो, CDS बैंकिंग या अदर कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो को कंप्लीट देखना और आप हमारा यूट्यूब चैनल ssc rankers adda को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन को ऑन कर लेना, जो कि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। करते हैं आज की शुरुआत। त्रिपक्षीय संघर्ष किस शहर में हुआ था? तो ये उत्तर प्रदेश के कन्नौज शहर में हुआ था। ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट है, ये सही आंसर है। और ये त्रिपक्षीय संघर्ष नौवीं शताब्दी के दौरान भारत में तीन प्रमुख साम्राज्यों के बीच कन्नौज पर सत्ता और नियंत्रण का संघर्ष था, और जिसके अंदर तीन जो सत्ता थी वो थे राष्ट्रकूट, पाल साम्राज्य, गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य। ठीक है, आप साथ साथ में ये भी नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उत्प्रेरक हेबर की प्रक्रिया में उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट है, हेबर प्रक्रिया है। ये लोहा आधारित उत्प्रेरक के साथ कार्य करता है और हेबर प्रक्रिया एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से अमोनिया का उत्पादन हाइड्रोजन का हवा से नाइट्रोजन के संयोजन में किया जाता है। जो इसका समीकरण है वो है N two plus three H two two N H three. ठीक है, आप साथ साथ में ये भी नोट कर लेना क्योंकि ये NTPC एग्जाम के अंदर इसे पूछे जाते हैं क्वेश्चन। ठीक है, और ये प्रक्रिया जो कि हेबर प्रक्रिया है ये किसने दिया था? तो ये जर्मन के फ्रिट्ज हेबर और कार्ल बोस ने विकसित किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाती है जब तक वे कितने साल के नहीं हो जाते? तो शिक्षा अधिनियम 2009 के मुताबिक 14 वर्ष की आयु तक पहुंचने तक सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाती है। ऑप्शन नंबर हमारा फोर्थ है, ये सही आंसर है। ठीक है, और ये पहले अनुच्छेद 45 में था और अभी इसको 21 ए में डाल दिया गया है। ठीक है, सारी चीज़ें आप नोट कर लेना। जो शिक्षा अधिनियम है ये 2009 के मुताबिक है। ठीक है, तो आप ये भी नोट कर लेना, एग्जाम में इसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसको एक्सरे की खोज के लिए 1901 में भौतिकी का पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो ये दिया गया था विलहेम रोंटगन। ऑप्शन नंबर हमारा जो फर्स्ट है ये सही आंसर है। और ये सबसे पहले भौतिक में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले वैज्ञानिक थे। ठीक है, और 2019 में भौतिक में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले कौन-कौन हैं? तो वो है जेम्स पीबल्स और मिशेल मेयर और डिडियर केवलोज। ठीक है, ये भी आप नोट कर लेना, 2019 में भौतिक में किन को नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो वो है जेम्स पीबल्स और मिशेल मेयर और डिडियर केवलोज। ठीक है, आप साथ साथ में ये भी नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, और साथ साथ में एक बात ये भी नोट करो, जो अपना नोबेल पुरस्कार है ये स्वीडन के रासायनिक इंजीनियर और उद्योगपति अल्फ्रेड नोबेल ने अपनी इच्छा से अठारह में पाँच नोबेल पुरस्कारों की स्थापना की थी। अठारह में पाँच नोबेल पुरस्कारों की स्थापना की थी अठारह में। किसने किया था? अल्फ्रेड नोबेल ने। इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये नोट कर लेना कि नोबेल पुरस्कार की है ना स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये हुई थी अठारह के अंदर। किसने की थी? अल्फ्रेड नोबेल ने। और ये पाँच क्षेत्रों के अंदर दिया जाता है, केमिस्ट्री, साहित्य, शांति, भौतिकी, अर्थशास्त्र और जियोलॉजी, ठीक है। और पहला नोबेल पुरस्कार है वो वर्ष 1901 में प्रदान किया गया था, जो कौन थे? विलहेम रोंटगन, ठीक है, सबसे पहले यही थे Wilhelm Roentgen. Next question, Nobel शांति पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय मूल निवास मूल निवासी कौन थे? तो ये थे कैलाश सत्यार्थी। ऑप्शन नंबर हमारा जो फोर्थ है ये सही आंसर है। इनको 2014 में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इन्होंने मलाल यूसुफजई के साथ में साझा किया। उन्होंने शिक्षा और बच्चों के जीवन को बेहतर बनाने के प्रयासों के लिए पुरस्कार जीता है ये। और उन्होंने जो कैलाश सत्यार्थी है इन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन की भी शुरुआत की थी, ठीक है। और नोबेल जो कि ये इनको नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया है, ठीक है, 2014 के अंदर। और इन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन की भी शुरुआत इन्होंने की थी। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो ये किया था कैलाश सत्यार्थी ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताजमहल का निर्माण वो किस शताब्दी में किया गया था? तो ये किया गया था सत्रहवीं शताब्दी के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा जो फोर्थ है ये सही आंसर है। सत्रहवीं शताब्दी के अंदर सफेद संगमरमर से बने शानदार ताजमहल को मुगल सम्राट शाहजहां ने अपनी प्रिय पत्नी मुमताज महल के लिए एक मकबरे के रूप में बनाया था। और मुमताज की जो डेथ है ये परसों में हो गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतिम मुगल शासक कौन था? तो बाबर सॉरी बहादुर शाह जफर अंतिम मुगल शासक था। ऑप्शन नंबर हमारा जो फोर्थ है बहादुर शाह, वो अंतिम मुगल शासक था। और इसकी डेथ है ये मृत्यु हुई थी उनकी अठारह सौ बासठ में, ठीक है, ब्रिटिश कारागृह में हुई थी। और ये अकबर के सेकंड, जो अकबर सेकंड का दूसरा पुत्र था, ठीक है। आप साथ साथ में ये भी नोट कर लेना, बहादुर शाह है ये अकबर सेकंड का दूसरा पुत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोबोल क्या है? तो ये एक कंप्यूटर भाषा है। ऑप्शन नंबर हमारा जो थर्ड है ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस नदी का प्रयोग भारत में आंतरिक जलमार्ग के लिए किया जाता है? तो ये भारत में अंतर्देशीय जलमार्ग है, ये गंगा, भागीरथी, हुगली, ब्रह्मपुत्रा, बराक, गोदावरी और कृष्णा नदियों से मिलकर बनता है। तो इसके अंदर हमारा सही ऑप्शन है गंगा। ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट है, ये सही आंसर है।
और इसके साथ साथ में ये चीज़ नोट कर लो, भारत में अंतर्देशीय जलमार्ग है वो किन किन नदियों से मिलकर बनता है? तो गंगा, भागीरथी, हुगली, ब्रह्मपुत्र, बराक, गोदावरी और कृष्णा नदियों से मिलकर बनता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश ने होपमैन कप जीता? तो स्विट्जरलैंड ने है वो होपमैन कप जीता है। ऑप्शन नंबर हमारा जो सेकंड है ये सही आंसर है। स्विट्जरलैंड के रोजर फेडरर और बेलिंडा बेनसिक ने जर्मनी के अलेक्जेंडर जेरेव और एंजेलिक केबरर को हराकर तीसरा होपमैन कप जीता है। और विश्व की, ये भी बात साथ में नोट करना, विश्व की नंबर वन मार्टिना हिंगिस के साथ वर्ष 2001 में होपमैन कप जीतने के बाद फेडरर का ये दूसरा होपमैन कप है। और जो फाइनल मैच है ये ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व जनसंख्या समीक्षा रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश 2019 में विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरा है? तो भारत है, उसका सही आंसर है। ऑप्शन नंबर हमारा जो थर्ड है ये अपना इंडिया है, वो सही आंसर है। एक रिपोर्ट के अनुसार भारत 2019 में ब्रिटेन और फ्रांस को पछाड़कर विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरा है। और वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि भारत अपनी पिछली आत्मनिर्भरता नीतियों से खुले बाजार की अर्थव्यवस्था में विकसित हो रहा है और भारत का सेवा क्षेत्र विश्व का सबसे तेजी से बढ़ने वाला क्षेत्र है, जिसमें अर्थव्यवस्था का 60% और रोजगार का 28% हिस्सा है। ठीक है, आप ये भी सही साथ में नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति जिम्मेदार होता है? तो ये लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होता है। ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड है, ये सही आंसर है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पिचहत्तर क्लोज थ्री में मंत्रियों की परिषद को सामूहिक रूप से हाउस ऑफ पीपल या लोकसभा के लिए जिम्मेदार होता है। वो सामूहिक जिम्मेदार का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है मंत्री परिषद लोकसभा के समक्ष एक इकाई के रूप में सरकार की हर कार्रवाई के लिए जिम्मेदार है, क्योंकि वे कार्यकारी और विधानमंडल के बीच एक पुल के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंत्री परिषद, नेक्स्ट क्वेश्चन, देश को तिलहन उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाने के लिए सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा मिशन शुरू किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड है, ये सही आंसर है। देश को तिलहन उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाने के लिए सरकार तिलहन मिशन शुरू करेगी। ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड है, ये सही आंसर है। इसकी घोषणा कृषि मंत्री कौन है? हमारे कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह ने 19 फरवरी 2020 को की है। और सरकार ने देश भर में 10,000 किसान उत्पादक संगठन जो एफपीओ है बनाने का निर्माण किया है, जिसके लिए 6,000 करोड़ रुपए से अधिक की सहायता प्रदान की जाएगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ साथ में आप नोट कर लेना सारी सारी चीजें। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2020 में कैबिनेट ने निम्नलिखित में से किस बिल को मंजूरी दी है जो कि देश की प्रत्येक महिला के लिए प्रजनन अधिकार सुनिश्चित करता है? तो कैबिनेट ने 19 फरवरी 2020 को देश में महिलाओं के कल्याण के लिए सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी विनियमन विधेयक को मंजूरी दी है। असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी रेगुलेशन विधेयक, ऑप्शन नंबर हमारा जो थर्ड है ये सही आंसर है, इसको मंजूरी दी है। विधेयक है जो ये पास किया गया है, ये देश की हर महिला के लिए प्रजनन अधिकार सुनिश्चित करेगा। और विधेयक के प्रधान जो उसके अंदर जो लिखे जो चीज प्रावधान है वो एक राष्ट्रीय बोर्ड का गठन किया जाएगा जो ऐसे क्लिनिकों में काम करने वाले व्यक्तियों द्वारा माने जाने वाले आचार संहिता को भी देखेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2020 में अंबाला सिटी बस स्टैंड का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो दिवंगत विदेश मंत्री और भाजपा की दिग्गज नेता सुषमा स्वराज के नाम पर अंबाला शहर बस स्टैंड का नाम बदल दिया गया है। ऑप्शन नंबर हमारा जो फोर्थ है ये सही आंसर है। स्वराज अंबाला कैंट में जन्मी थी और यह ये यहाँ से दो बार विधेयक भी चुनी गई थी। दिग्गज भाजपा नेता का निधन है जो कि सुषमा स्वराज जी का डेथ है, ये 2019 में हो गया था। और बस स्टैंड के निर्माण के लिए 18 करोड़ रुपए का खर्चा किया गया है, जहाँ यात्रियों को सभी बुनियादी सुविधाएं दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस में सबसे अधिक गर्मी फंसाने की क्षमता होती है? तो इसका सही आंसर है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ऑप्शन नंबर हमारा जो फर्स्ट है ये सही आंसर है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन में दी गई गैसों के बीच सबसे अधिक गर्मी फंसाने की क्षमता होती है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन हाइड्रोजन, क्लोरीन और फ्लोरीन के यौगिक का एक मतलब झुंड होता है जो आमतौर पर रेफ्रिजरेटर और एरोसोल में मतलब इसका यूज किया जाता है। ये पराबैंगनी विकिरण के संपर्क में क्लोरीन परमाणुओं की रिहाई के कारण पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन परत के लिए हानिकारक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये ओजोन परत के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्यक्ष करंट या डीसी की आवृत्ति कितनी होती है? तो डीसी की आवृत्ति होती है शून्य। ऑप्शन नंबर हमारा जो फर्स्ट है ये सही आंसर है। डीसी उन बिजली व्यवस्था का उल्लेख करता है जो वोल्टेज या करंट के केवल एक ही मतलब पोलैरिटी का उपयोग करते हैं और वोल्टेज या करंट के स्तर है वो उसके अंदर शून्य आवृत्ति धीरे धीरे बदलती रहती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, 1905 में पहली बार बंगाल विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो वो थे लॉर्ड कर्जन। ऑप्शन नंबर हमारा जो फर्स्ट है ये सही आंसर है। 20 जुलाई 1905 को बंगाल के विभाजन के समय भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल प्रांत को दो भागों में बांटा था, पूर्वी बंगाल और असम। ठीक है, इन दो भागों में ये इन्होंने आदेश दिया था कि इन दो भागों में बांट दो। लॉर्ड कर्जन के अनुसार कलकत्ता वह केंद्र था जहां से भारत की राष्ट्रीय कांग्रेस पूरे बंगाल और वास्तव में पूरे भारत में विद्रोह फैला रही थी और ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा बंगाल के विभाजन का उद्देश्य बंगाली भाषी आबादी को विभाजित करना था, जबकि भारतीय राष्ट्रवादियों के अनुसार ब्रिटिश अधिकारी का यह करते था केवल ये प्रशासनिक उपाय न होते हुए भारतीय राष्ट्रवाद के लिए वो उसका मतलब एक नीड थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से शब्दों में से कौन सा बैंकिंग या वित्त से संबंधित नहीं है? तो ये इसका सही आंसर है डिफ्यूजन। ऑप्शन नंबर हमारा जो सेकंड है ये सही आंसर है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन है इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है डिफ्यूजन। ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड है, ये सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2020 में यूथ हॉस्टल नगरोटा में आयोजित सात दिवसीय बारहवें राष्ट्र स्तरीय जनजातीय युवा विनिमय कार्यक्रम टी वाई ई पी का उद्घाटन किसने किया था? तो ये किसने किया है? तो ये 18 से 24 फरवरी 2020 के बीच यूथ हॉस्टल नगरोटा में सात दिवसीय बारहवां राष्ट्रीय स्तरीय जनजातीय युवा विनिमय कार्यक्रम है वो आयोजित किया गया था। और जम्मू कश्मीर के सचिव और युवा सेवा और खेल सचिव सरमद हफीज ने ये इसका उद्घाटन किया था। ऑप्शन नंबर हमारा जो फर्स्ट है ये सही आंसर है। और इसके अंदर झारखंड और उड़ीसा के विभिन्न जिलों के 220 प्रतिभागी और आकस्मिक नेता ने भाग ले रहे हैं, या मतलब भाग लिया था, ठीक है, क्योंकि ये हो चुका है अभी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, रामनगर का किला कहाँ स्थित है? तो रामनगर का किला उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित है। ऑप्शन नंबर हमारा थर्ड है, ये सही आंसर है। और ये है, ये किसने बनवाया था? तो ये काशी नरेश राजा बलवंत सिंह द्वारा 1750 में बनाया गया था। जो रामनगर किला है ये काशी नरेश राजा बलवंत सिंह द्वारा 1750 में बनाया गया था, 1750 के अंदर। ठीक है, ये चुनार और बलुआ पत्थर द्वारा और मुगल शैली से बना है और ये अठारहवीं शताब्दी में है वो तैयार हुआ था। और अब इसके अंदर है वो किंग है, वो कौन है? राजा पेलू भीरू सिंह वर्तमान में इस किले में रहते हैं। ठीक है, कौन रहते हैं? राजा पेलू भीरू सिंह। ठीक है, राजा पेलू भीरू सिंह वो अभी रहते हैं इस किले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य बीजापुर जिले में स्थित है? तो इंद्रावती नेशनल पार्क जो कि छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में स्थित है और ये जंगली भैंसों के नायाब प्रजातियों के एक घर माना जाता है। ऑप्शन नंबर हमारा जो फर्स्ट है ये सही आंसर है। ये छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में स्थित है और ये जंगली भैंस की नायाब प्रजातियों का घर माना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आप नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शहर फीफा अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप 2020 के लिए मेजबान शहर होगा? तो वो होंगे अहमदाबाद और भुवनेश्वर। इसके जो आंसर है वो है फर्स्ट और सेकंड दोनों है। ऑप्शन नंबर हमारा फोर्थ है। और इसका जो किया गया है ये पांच शहरों को चुना गया है, अहमदाबाद, भुवनेश्वर, गुवाहाटी, कोलकाता और मुंबई। इन पांच शहरों में आयोजित किया जाएगा। और इसका जो फाइनल मुकाबला है ये 21 नवंबर 2020 को मुंबई के अंदर खेला जाएगा। ठीक है, और इस टूर्नामेंट की शुरुआत है ये 2 नवंबर 2020 को होगी। ठीक है, और केंद्रीय खेल मंत्री है वो कौन है? किरण रिज्जू, ठीक है, ये भी आप नोट कर लेना। इन्होंने फीफा अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप के लिए 5 मेजबान शहरों का अनावरण किया है और ये 18 फरवरी 2020 को नई दिल्ली में एक कार्यक्रम में शुरू किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत रत्न का पहला विदेशी प्राप्तकर्ता कौन था? तो ये थे खान अब्दुल गफार खान। ऑप्शन नंबर हमारा जो सेकंड है ये सही आंसर है। और खान अब्दुल गफार खान एक पश्तून स्वतंत्रता सेनानी और एक आध्यात्मिक नेता थे, जिन्हें उनके राजनीति की और गतिविधियों और भारतीय नेता महात्मा गांधी के साथ अच्छे संबंध के कारण फ्रंटियर गांधी कहा गया था। और उन्नीस सौ सत्तासी में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर इनको सम्मानित किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच। आप वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। So thank you.